जय माता दी। गुरुमा को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब के बटन को दबाएं और साथ ही घंटी के निशान को दबाएं। ज्ञानवर्धक वीडियोस को देखने के लिए हमसे जुड़े रहें।
जय माता दी दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों फिर से आज मैं एक नई वीडियो और एक नए उपाय के साथ जो है दोस्तों आज हम बात करेंगे कि धन प्राप्ति किस प्रकार की जाती है। धन प्राप्ति के मैं चौदह सरल उपाय बताऊंगी आपको, जिनमें से आपको कोई भी एक कर लेना है, उससे आपको धन की प्राप्ति अवश्य होगी, लक्ष्मी जी आप पे प्रसन्न होंगी। तो दोस्तों छोटे छोटे से उपाय हैं, इनके बारे में आज हम बात करेंगे। पर उससे पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर दबा के रख लें, जिससे कि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और हम कनेक्टेड रह सकें आने वाली वीडियोस के थ्रू। तो आइए दोस्तों बात करते हैं धन प्राप्ति के कुछ छोटे छोटे से उपायों के बारे में। तो दोस्तों हर मनुष्य की चाहत होती है अपार धन प्राप्ति की, लेकिन यह धन सिर्फ चाहने भर से नहीं मिलता है। इसके लिए आपको माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना होता है। बहुत ही ज़रूरी है माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना। उसी के लिए छोटे छोटे से उपाय बताऊंगी दोस्तों। तो दोस्तों पहला उपाय है, आप लक्ष्मी जी के किसी भी मंत्र का जप बुधवार को या शुक्रवार से शुरू करें तथा नित्य कमल गट्टे की माला से 108 बार उस मंत्र का जप करें तो आपको लाभ ज़रूर होगा। तो दोस्तों नंबर दो का जो उपाय है, विष्णु सहस्त्र नाम तथा श्री सूक्त का एक एक पाठ नियमित करें तथा लक्ष्मी जी को गुलाब या कमल का पुष्प चढ़ाएं, इससे भी माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। अपने वरिष्ठ व्यक्तियों का सम्मान करें, घर परिवार में सबसे प्रेम से व्यवहार करें, किसी का अपमान न करें। नंबर चार है, प्रातः जल्दी उठकर घर की सफाई करें तथा स्नान आदि कर अपना पूजन जप इत्यादि कर दिन की शुरुआत करें। जहाँ सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय सोते हैं वहाँ धन नहीं आता है दोस्तों। दुर्गंध युक्त स्थान तथा अशुद्ध स्थान पर लक्ष्मी जी वास नहीं करती हैं, वहाँ नहीं ठहरती हैं, घर में दरिद्रता आ जाती है। नंबर पाँच है, गाय, कुत्ता या भिखारी को यथासंभव खाना इत्यादि दें और ना दे सके तो उनसे दुर्व्यवहार ना करें, उनको दुत्कारें नहीं। घर में कूड़ा करकट आदि जमा न होने दे, समय समय पर घर की सफाई करते रहें। संध्या के पश्चात झाड़ू भारी नहीं करें, यदि करें तो कचरा घर के बाहर नहीं फेंकना है, उसको घर में ही रख सकते हैं आप, सवेरे ही फेंकें उस कचरे को। नंबर आठ है, झाड़ू संभाल कर रखें तथा खड़ी कभी न रखें, ऐसे रखें कि किसी को नज़र न आए। झाड़ू पर पैर न लगाएं, उसे उलांगे नहीं दोस्तों।
और झाड़ू को पैर से ठोकर तो कतई भी ना मारें। कपड़े स्वच्छ व धुले हुए पहने, इत्र सेंट का प्रयोग करें, इससे भी आपका शुक्र ग्रह प्रबल होता है। दुर्गंध युक्त वातावरण न रखें। और दोस्तों बुधवार को हरे कपड़े पहने तो बहुत अच्छा होता है। हरे रंग के वस्त्र पहन के पूजा आदि करेंगे तो बहुत लाभ मिलेगा। नंबर ग्यारह है, पूजन नित्य करते हैं तो उसी समय पर करें, निश्चित समय बना लें एक, उसी पे आपको करना है। और दस पंद्रह मिनट ज़्यादा का फ़र्क ना रखें, दस पंद्रह मिनट का फ़र्क होता है तो ठीक है, ज़्यादा फ़र्क ना होने दें अपनी पूजा पाठ के समय में, नहीं तो देवता शाप दे देते हैं दोस्तों। नंबर बारह है, ईशान दिशा में गंदगी न होने दे। नंबर तेरह, घर, दुकान, फैक्ट्री आदि में उत्तर पूर्व दिशा खुली हो तथा इन दिशाओं में सुगंधित पुष्प वाले पौधे, तुलसी आदि लगा कर रखें दोस्तों। नंबर चौदह है, दक्षिण नेतृत्व पश्चिम में कोई गड्ढा न बनाए, वेयरिंग हौद इत्यादि न बनाए। जहाँ भी वास्तु दोष हो वहाँ एक स्वस्तिक बना दें। अगर आपको लगता है यहाँ वास्तु दोष है, आपको पता चल जाता है, तो वहाँ एक स्वस्तिक का निशान बना दें। हमेशा बाथरूम में नल इत्यादि का पानी टपकने ना दें, ध्यान रखें। नल इत्यादि अगर ख़राब हैं तो उन्हें तुरंत ठीक करा लें। ऐसा माना जाता है कि नल यदि टपकते हैं तो पैसा भी उसी तरह बर्बाद होता रहता है। तो दोस्तों ये थे छोटे-छोटे से कुछ चौदह उपाय। अच्छे लगे तो लाइक ज़रूर करें दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। और दोस्तों चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों मिलेंगे ऐसी किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय माता दी।